हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करते हैं श्रम विभाजन और जाति प्रथा। यह Hindi का फर्स्ट चैप्टर है, इसका दूसरा video हम आज आपको दे रहे हैं। ये इसके पिछले video में हमने आपको एक से एक बीस नंबर तक का question दिए थे, अब इक्कीस नंबर से question आपको दे रहे हैं। आपका इक्कीस नंबर का question है, आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व पर आधारित होगा, किसने कहा? आपका ऑप्शन है मैक्स मूलर, भीमराव अंबेडकर, बिरजू महाराज, अज्ञेय। तो यह कथन जो है भीमराव अंबेडकर का है, इसलिए आपका ऑप्शन बी होगा। बाईस नंबर का question है, डॉट डॉट पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है। आपका ऑप्शन है श्रम विभाजन, जाति प्रथा, प्रत्यक्ष, लोकतंत्र। यानी जो रिक्त स्थान है इसमें आपको भरना है। तो इसका सही answer होगा जाति प्रथा, बी ऑप्शन आपका सही है। तेईस नंबर का question है, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक डॉट डॉट यानी रिक्त स्थान है कारण बनी हुई है। तो इस रिक्त स्थान में क्या भरा जाएगा? आपका ऑप्शन है प्रत्यक्ष, प्रमुख, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसमें आपका भराएगा जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रत्यक्ष और प्रमुख कारण बनी हुई है, इसलिए आपका ऑप्शन होगा ए और बी दोनों। चौबीस question, चौबीस नंबर का question है, मूक नायक क्या है? ऑप्शन है अखबार, पत्रिका, पुस्तक, कहानी संग्रह। तो देखिए मूक नायक जो है वह पत्रिका है, इसलिए आपका ऑप्शन होगा बी। पच्चीस नंबर का question है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब और कहाँ हुई? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन दिल्ली, उन्नीस सौ सत्तावन मध्य प्रदेश, उन्नीस सौ अंठावन वाराणसी, उन्नीस सौ उनसठ उन Bihar. तो इसका सही answer होगा उन्नीस सौ सत्तावन मध्य प्रदेश। छब्बीस नंबर का question है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ? यह question 2019 और 20 में भी पूछा गया है। आपका ऑप्शन है चौदह अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी, चौदह अप्रैल उन्नीस सौ नवासी, चौदह अप्रैल अठारह सौ नब्बे, चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे। तो इसका सही answer है डी, चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में।
सत्ताईस नंबर का question है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ? महू, मध्य प्रदेश, गोरखपुर, उत्तर प्रदेश, डुमरांव, Bihar, दानाकुनी, पश्चिमी बंगाल। यह question 2019 में पूछा गया है। इसका सही answer है ए, महू, मध्य प्रदेश। 28 नंबर का question है, डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? आपका ऑप्शन है उज्ज्वल भारत, उड़ता भारत, बहिष्कृत भारत, पुरस्कृत भारत। तो इसका सही answer है सी, बहिष्कृत भारत। उनतीस नंबर का question है, भारतीय संविधान का निर्माता के रूप में हम किन्हें जानते हैं? आपका ऑप्शन है महात्मा गांधी को, भीमराव अंबेडकर को, पंडित जवाहरलाल नेहरू को, सुभाष चंद्र बोस को। इसका सही answer है बी, भीमराव अंबेडकर को। तीस नंबर का question है, डॉक्टर अंबेडकर का वाङ्मय Hindi के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुकी है? आपका ऑप्शन है पंद्रह खंडों में, सत्रह खंडों में, उन्नीस खंडों में, इक्कीस खंडों में। इसका सही answer है डी, इक्कीस खंडों में। इकतीस नंबर का question है, आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? आपका ऑप्शन है श्रम विभाजन, धन विभाजन, जन विभाजन, जाति विभाजन। तो इसका सही answer है ए, श्रम विभाजन। बत्तीस नंबर का question है, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? आपका ऑप्शन है रामदेव सकपाल, रामजी सकपाल, रामकिशुन सकपाल, राधे राम सकपाल। इसका सही answer है बी, रामजी सकपाल। तैंतीस नंबर का question है, जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ किसका रूप लिए हुए हैं? यह question 2018 में पूछा गया है। आपका ऑप्शन है स्वतंत्रता का, भ्रातृत्व का, श्रमिक विभाजन का, इनमें से कोई नहीं। इसका सही answer है सी, श्रमिक विभाजन का। चौंतीस नंबर का question है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस प्रथा को आर्थिक पहलू से खतरनाक माना है? आपका ऑप्शन है जाति प्रथा, सती प्रथा, दहेज प्रथा, बाल विवाह प्रथा, जाति प्रथा। तो इसका सही answer है डी, जाति प्रथा। दोस्तों, यह video आपको कैसा लगा? video को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि सबसे पहले आप तक video पहुंच सके। अब हम लोग अगले video में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।